जिस तरह आपने हमारे चैनल को पसंद किया है आप लाइक कर रहे हैं सब्सक्राइब हैं बहुत ही अच्छी बात है और मैं आपके साथ में हूँ और जो आपकी समझे हैं उनका निदान करने की कोशिश कर रहा हूँ आपने जैसे हमारा जो वीडियो है वो लाइक किया है उस विशाब से मैं आपको और दी काफी वीडियो आगे देने जा रहा हूँ आज का हमारा जो टोपिक है वो है आप जैसे भाई ने कमेंट किया था कि फसल काटते समय मसीन में फच जाती है तो इसके फसने के कई कारण है जो मैं आपको एक-एक करके continue समझाना जा रहा हूँ और मुझे continue आपको मैं समझा रहा हूँ और मुझे विश्वास है आपको काफी अच्छे तिरिके से समझ में आएगा और विश्वास ये भी है कि आगे तुम्हें दिक्कत कम आएगी तो हमारा आज सब से पहले जो टोपिक है उसको चालू करता है कि कमेंट ये था कि फसल फसती क्यों है तो फसल फसने का पहला कारण ये है जिस खेतने गये उस खेत की मिट्टी अगर least जसर ऑब है चलते ही वह जैसे काटती है उससे पहले पेड जमीन से उखड़ जाता है तो हमारी मसीन है वह फस जाती है यह इसका पहला कारण हो गया अभी हम नेक्स्ट के लिए चल लेड हैं यह जो आपको दिखाई की देरी होगी यह ब्लेडें अगर टूटी हुई है तो भी आपकी मसी इसका चाटते समय फस जाएगी क्योंकि मसीन कटाई नहीं कर पाती है यह इसका सेगेंड कारण है और हमारा तीसरी जो समश्या है वो यह है कि हमारी जो बैल्ट है यह बैल्ट है अगर इनकी ब्लेड बलेड बोले या इनको पत्तियां बोल चकते हैं या सैल्फ रोल दे यह सेल्फ अगर एसे बिलकुल च्पक गहिए जैसे आप देखें यह चिपकी हुई है और यह खडी हुई है तो इसके चिपकने से उनगार पाह कि अधर SKAR नहीं भूंता है यह आप देखें है इनके चिपकने से स्टार भूनता नहीं और आपकी फसल फंश जाती है यहीं पर आफका जो इस्टार। जिए स्टार आपकी इन पत्ती से मतलब इन बैल्ट से अगर इसकी दूरी या हो जाती है यह दूरी होने की समझे यह कई भारemicर खेत में कहीं फॉसके नीचे जुख़ाता है नीचे जुकने की वज़े से ये दूर हो जाता है इस बैल्ट से और बैल्ट से दूर हो जाएगा तो ये घुमेगा नहीं क्योंकि इस टार को ये बैल्टें ही घुमाती है और ये अगर घुमेगा नहीं तो आपकी इस्टार चलेगी नहीं और फसल यहीं पर फच जाती है ये जैसे कि कच्र पिर अपान होगु है या काफी बेले होती यह वह हमारी फसल में यह बहुत ज़्यादा फूसल्रों से तो उससे भी हमारी फसल करती नहीं तो श unut स्यव्हेत करना फिर कमने खर्पतवार ज्यादा तो नहीं है ज्यादा बेल टाइप का खर्पतवार हो तो भी जो फसल है वो फस जाती है कटाई करते समय वह बलेडों में दिक्कत करती है और फसल फसके यहीं पर इस्टार के पास में खड़ी हो जाती है आगे कटती नहीं है जो आगे की समझ्या और भ आप्राइ वग्गा रख्राइब लगल रुर्गा रेष्णी work